सो फाइनली दो सालों के इंतज़ार के बाद mirzapur का सेकंड सीज़न आ रहा है और मैं तो इस सीज़न के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और जहाँ तक बात है फर्स्ट सीज़न की, तो उसकी स्टोरी तो आप लोग कम्प्लीटली भूल गए होंगे, इसीलिए मैं इसके फर्स्ट सीज़न की स्टोरी को पूरे डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। So without any further delay let's get started. तो सबसे पहले सारे कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। तो ये हैं कालीन भैया, इनका पूरे mirzapur पर दबदबा है और इनका हथियारों का बिजनेस है। ये हैं मुन्ना भैया, कालीन भैया के बेटे। इन भाई साहब को विरासत में पावर तो मिल गई है, लेकिन अकल तो विरासत में मिलती नहीं, तो वो थोड़ी सी कम है। मतलब सीधी भाषा में बोलो तो जिम्मेदारी के नाम पर लग जाती है। अब जिस तरह से कालीन भैया का पूरे mirzapur पर राज है, उसी तरह से मुन्ना भैया का मंजूमल कॉलेज पर राज है। और ये हैं मुन्ना के चमचों की टोली। ये हैं इनके सबसे करीबी दोस्त कंपाउंडर। ये हैं गुड्डू पंडित। इन भाई साहब को बनना है मिस्टर पूर्वांचल, जो कि एक बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन है। और इनका ऊपर का माला तो मुन्ना से भी ज़्यादा हिला हुआ है, मतलब कुछ भी करने से पहले बिल्कुल भी नहीं सोचना है, बिल्कुल भी नहीं। ये हैं बबलू पंडित, इनको बनना है आईएएस और ये कॉमर्स स्ट्रीम के टॉपर हैं मंजूमल कॉलेज के। ये दोनों भाई हैं और इनके पिताजी हैं रमाकांत पंडित, जो कि एक ईमानदार और डेयरिंग वकील हैं। ये इन दोनों की बहन डिम्पी है और ये दोनों mirzapur के इंस्पेक्टर की बेटी हैं गुल्लू और स्वीटी। अब स्वीटी का गुड्डू पर क्रश है और मुन्ना का स्वीटी पर क्रश है। तो चलो स्टोरी पर आते हैं। मुन्ना भैया शराब के नशे में एक बारात में मजाक मजाक में दूल्हे को ही ठोक देते हैं
बैंड बज गया।
और दूल्हे के फैमिली वाले केस लेकर के पहुंच जाते हैं रमाकांत पंडित के पास और वो केस ले भी लेते हैं। और ये बात जब मुन्ना को पता चलता है तो वो रमाकांत के घर पहुंच जाता है और वहां जाकर रमाकांत के साथ बहुत ही ज़्यादा बदतमीजी करता है और डिम्पी के साथ भी छेड़खानी करता है। और जब ये बात बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो वे लोग भी फुल फैमिली टूट पड़ते हैं और भरपूर सुताई हो जाती है मुन्ना के। उस टाइम तो मुन्ना वहाँ से चला जाता है, लेकिन अब इन भाई साहब के पूरे फैमिली में टेंशन का माहौल रहता है कि ये बात जब कालीन भैया को पता चलेगी तो क्या होगा। और जब ये बात कालीन भैया को पता चलता है तो वे अपने आदमियों को भेज करके गुड्डू और बबलू को अपने पास बुलाते हैं और वहाँ पर इन दोनों से थोड़ी देर बातचीत करने के बाद उनको इन दोनों के डेयरिंग का अंदाज़ा लग जाता है।
मुन्ना अगली बार आपके निवास पे पहुंचे और आप नहीं हुए, रिस्क है।
अगली बार मुन्ना भैया घर आए, जिंदा वापस ही नहीं लौटे तो? रिस्क तो वहां भी है कालीन भैया,
हमारे लिए काम करोगे?
उसके बाद वो इन दोनों को अपने पास काम करने का ऑफ़र देते हैं। अब ये दोनों कंफ्यूज कि करे तो क्या करें, हाँ करने में भी रिस्क है और ना करने में भी। लेकिन गुड्डू में चुल मच रही थी ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि वो पहले ही मुन्ना और कालीन भैया के रौब से बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस था। सो फाइनली वो दोनों ज्वाइन कर लेते हैं और इनको पहला काम यही मिलता है कि जा कर के अपने पिताजी को समझाओ कि वो इस केस को ना लें। लेकिन जब ये बात इन दोनों के पिताजी को पता चलता है कि ये दोनों कालीन भैया को ज्वाइन करके आए हैं, तो वो तो बिल्कुल भड़क जाते हैं और इस केस को छोड़ने से बिल्कुल ही मना कर देते हैं। फिर ये दोनों जा करके दूल्हे के साइड वालों को समझाते हैं और डरा धमका कर एफआईआर कैंसिल करवाते हैं। अब इन दोनों के ज्वाइन करने से मुन्ना भैया बहुत ही ज़्यादा नाराज़ थे और फिर कालीन भैया उनको बहुत ही ज़्यादा समझाते हैं और उसके बाद वो थोड़ा नॉर्मल हो जाता है। अब मैं आपको इन दोनों के थॉट प्रोसेस के बारे में थोड़ा बहुत बता देता हूँ। मुन्ना को लगता है कि वो सब कुछ कर सकता है, वो जीनियस है, बस उसे जल्द से जल्द विरासत चाहिए। लेकिन कालीन भैया को अच्छे से पता है कि ये अभी इतना मैच्योर नहीं है कि पूरे शहर को रन कर सके और पूरे सीज़न में उनका मेन फोकस यही रहता है कि वो मुन्ना को इस काबिल बना सकें ताकि वो मिर्ज़ापुर में फैले हुए उनके बिजनेस को अच्छे से संभाल सके। वो बबलू और गुड्डू को भी इसीलिए ज्वाइन कराए थे क्योंकि उनको पता था कि एक के पास अकल है और दूसरे के पास डेयरिंग, तो दोनों मिल करके मुन्ना को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं फ्यूचर में। अब बात कर लेते हैं मिर्ज़ापुर के हिस्ट्री के बारे में। तो यहाँ पहले अजीत ठाकुर का राज था। अजीत ठाकुर को मार करके सत्यानंद त्रिपाठी मिर्ज़ापुर में अपना राज कायम करता है और अपने दो उत्तराधिकारी चुनता है, कालीन भैया और मुन्ना भैया। ये देखकर उनके सबसे खास आदमी रतिशंकर शुक्ला को अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि उसने एक्सपेक्ट किया था कि सत्यानंद त्रिपाठी उसे भी अपना उत्तराधिकारी चुनेंगे और गुस्से में वो सत्यानंद त्रिपाठी पर अटैक कर देता है। सत्यानंद त्रिपाठी मरता तो नहीं है, लेकिन उसकी रीढ़ की हड्डी में गोली लग जाती है, जिसकी वजह से वो चल फिर नहीं सकता है और पूरे सीजन में उसे व्हील चेयर पर ही दिखाया गया है। कालीन भैया रतिशंकर को मारना चाहते थे, लेकिन सत्यानंद के कहने पर वो उसे छोड़ देते हैं और उसे जौनपुर दे करके सेटल कर देते हैं। उस टाइम तो सब कुछ ठीक हो जाता है, लेकिन अब इतने सालों के बाद रतिशंकर शुक्ला फिर से मिर्ज़ापुर को पाने के लालच में कभी मुन्ना पर तो कभी कालीन भैया पर अटैक करवाना शुरू कर दिया है। और दूसरी साइड इलेक्शन के चलते यूपी के सीएम की तरफ से भी पैसों का भी कुछ प्रेशर रहता है कालीन भैया पर, और इन पैसों के अरेंजमेंट के लिए ही वो किसी लाला से मिलते हैं और रेशम के बारे में कुछ डिस्कशन होता है। कालीन भैया गुड्डू और बबलू को गन्स का बिजनेस बढ़ाने के लिए बिल्कुल फ्री हैंड देते हैं, जिसके बाद वो पूरे गन्स के बिजनेस में बहुत सारे चेंजेस करते हैं, जिसका कि बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट आता है और उनका बिजनेस बहुत ही ज़्यादा ग्रो कर जाता है। इन सब से कालीन भैया तो बहुत ही ज़्यादा खुश थे, लेकिन मुन्ना अंदर ही अंदर दुखी था और थोड़ा साइडलाइन फील कर रहा था। अब इधर गुड्डू और स्वीटी के बीच भी बात थोड़ी बहुत आगे बढ़ने लगती है और डेटिंग शेटिंग शुरू हो जाता है।
मीनवाइल मुन्ना कंपाउंडर से बोलकर गुड्डू को बॉडी बिल्डिंग की एक दवा दिला देता है। हथियारों का बिजनेस बढ़ने के चलते मिर्जापुर में क्राइम बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और वहाँ बहुत ही ज़्यादा खून खराबा होने लगता है। मौर्य जो कि एक आईपीएस ऑफिसर है, उनको स्पेशली मिर्जापुर भेजा जाता है ताकि मिर्जापुर में हो रहे ब्लड शेड को रोका जा सके। वो मिर्जापुर आकर के पुलिस की एक टीम बनाते हैं और डायरेक्ट इनकाउंटर करने का प्लान बनाते हैं और इनका पहला टारगेट गुड्डू और बबलू पंडित रहते हैं। मीनवाइल होली के अवसर पर एक मीटिंग अरेंज की गई रहती है जिसमें कि मिर्जापुर एंड अगल बगल के सारे बाहुबली आए रहते हैं, जिसमें कि सीएम के भाई यादव के तरफ से इलेक्शन के लिए फंड्स कलेक्ट किया जा रहा था। बट उस पार्टी में मुन्ना का यादव के साथ झगड़ा हो जाता है। And after some time Yadav कालीन भैया और रतिशंकर के बीच में सेटलमेंट कराता है ताकि इलेक्शन के टाइम कोई भी प्रॉब्लम ना हो और इन दोनों के बीच में कोई भी खून खराबा ना हो। बट वो रतिशंकर से अलग से डील करता है कि अगर वो उसे पैसे देगा तो इलेक्शन जीतने के बाद मिर्जापुर उसे दिला देगा। ऑन द अदर हैंड कालीन भैया इन दोनों को कालीन के बिजनेस में भी इन्वॉल्व करते हैं। एक्चुअली कालीन का बिजनेस कालीन का नहीं था, वो लोग कालीन में अफीम भर कर स्मगल करते थे और इसको भी ये दोनों बहुत ही ज़्यादा ग्रो करवा देते हैं। बबलू ने जो उस एरिया के ट्रांसजेंडर्स थे उनको कांटेक्ट किया और उनके ज़रिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग नेटवर्क पूरे मिर्जापुर में क्रिएट किया, क्योंकि उनको सबके बारे में अच्छी खासी जानकारी होती है और पुलिस वाले भी उनको चेक नहीं करते हैं, तो पकड़े जाने का रिस्क बिल्कुल भी नहीं था। अब इधर गुड्डू और स्वीटी के बीच बात तो और भी ज़्यादा आगे बढ़ जाती है और वो दोनों फाइनली शादी करने का डिसाइड करते हैं और फाइनली शादी कर भी लेते हैं। और दूसरी साइड गोलू मंजूमल कॉलेज में छात्र नेता के इलेक्शन के लिए भी खड़ी हो जाती है, जिसके लिए बबलू खुद प्रचार कर रहा था। और जब ये बात मुन्ना के आदमियों को पता चलता है तो वो आकर यहाँ हंगामा करने लगते हैं, तो बबलू उन सबको मारता है और वहाँ से भगा देता है। ये बात जब मुन्ना को पता चलता है तो वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और वो जा कर के डिम्पी को किडनैप करने की कोशिश करता है, लेकिन बबलू, गुड्डू और मकबूल आकर उसे बचा लेते हैं। फिर इन तीनों को कालीन भैया के सामने पेश किया जाता है, जहां डिस्कशन के बीच में गुड्डू मुन्ना पर बंदूक तान देता है और जब मुन्ना डिम्पी के बारे में गलत बोलता है तो कालीन भैया उसको एक चाटा मार देते हैं सबके सामने।
और उसी रात इन दोनों पर पुलिस वाले अटैक करते हैं। अब ये दोनों किसी तरह से बच तो जाते हैं, लेकिन गुड्डू को लगता है कि उन पर अटैक कालीन भैया ने करवाया है। लेकिन फिर बबलू उसे समझाता है कि अगर कालीन भैया को मारना ही होता तो वो सुबह घर पर ही मार देते, आखिर मिर्जापुर उनका है, उनको किस बात का डर है। फिर जब बबलू कॉल करके कालीन भैया को सब कुछ बताता है तो वो इन दोनों को अंडरग्राउंड होने के लिए बोलते हैं। और दूसरी साइड मुन्ना बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस्ड था,
क्योंकि इन दोनों के चलते उसकी वैल्यू मिर्जापुर में बहुत ही ज़्यादा कम हो गई थी। जिस मिर्जापुर को उसे रन करना चाहिए उस पर तो इन दोनों ने पूरा अपना कंट्रोल जमा रखा है। मंजूमल कॉलेज जो उसके कंट्रोल में था उसमें भी गोलू इलेक्शन में खड़ी हो गई और फाइनली जीत भी गई। जिससे वो प्यार करता था स्वीटी, वो भी गुड्डू से शादी कर ली और एक के बाद एक जो भी उसके पास था सब इन लोगों ने छीन लिया।
इन सब के चलते वो इन दोनों पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा था और चाहता था कि जल्द से जल्द इन दोनों को मार करके केस ही ख़त्म कर दूं।
इसलिए अब मुन्ना जल्द से जल्द मिर्ज़ापुर की गद्दी पाना चाहता है और वो कंपाउंडर से बोल करके कालीन भैया पर ही अटैक करवा देता है। अब कालीन भैया तो किसी तरह से बच जाते हैं, लेकिन कंपाउंडर पकड़ा जाता है।
तुम दोस्त हो ना हमारे।
तुम्हारे दोस्त कंपाउंडर मारने आए थे हमको।
अब उससे कितना भी पूछा जाता है, कितना भी मारा जाता है, वो मुन्ना का नाम नहीं लेता है और अंत में मुन्ना खुद उसे अपने हाथों से मार देते हैं। लेकिन मुन्ना की इस हरकत के बारे में सिर्फ एक ही इंसान को पता था और वो है उसकी सौतेली माँ बीना त्रिपाठी।
आप इस बात से ज्यादा डिस्टर्ब हैं कि कंपाउंडर आपके पापा को मारने आए थे या इस बात से कि मार नहीं पाए?
अब बीना त्रिपाठी का एक अलग ही दुनिया है, एक अलग ही रोल है उनका इस पूरे सीजन में। इसके बारे में वीडियो को बिल्कुल लास्ट में डिस्कस करेंगे, अभी मेन पॉइंट पर चलते हैं। And now twist is that जिस दिन ये दोनों मिर्ज़ापुर से भाग रहे थे अंडरग्राउंड होने के लिए, उसी दिन कंपाउंडर कालीन भैया पर अटैक किया था और इसीलिए गुड्डू बार बार कंपाउंडर को कॉल कर रहा था क्योंकि उसे उससे बॉडी बिल्डिंग की दवाई लेनी थी। अब जब बाद में मकबूल कंपाउंडर के घर में जाता है और उसका मोबाइल चेक करता है तो उसमें गुड्डू के नाम से बहुत सारे मिस कॉल्स है, जिसको कि वो कालीन भैया को दिखाता है और उसके बाद इन दोनों को गुड्डू पर शक हो जाता है। अब ये दोनों बिहार बॉर्डर पर अंडरग्राउंड हो जाते हैं, लेकिन आप तो गुड्डू को जानते हैं, वो शांति से रह नहीं सकता है, तो वो वहाँ पर भी गन्स बेचना शुरू कर देता है। इसी बीच एक ऑर्डर जौनपुर से आता है और बबलू के लाख मना करने के बाद भी गुड्डू नहीं मानता है और जौनपुर चला जाता है। अब जौनपुर में उसे बुलाया था रतिशंकर शुक्ला ने। वो उन दोनों को मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है कि तुम पर अटैक कालीन भैया नहीं करवाया था क्योंकि मिर्ज़ापुर के सारे गन्स तो उन्हीं के कंट्रोल में हैं, और उन दोनों को ऑफर भी देता है कि उसको ज्वाइन कर लें, लेकिन जब ये दोनों मना कर देते हैं तो वो गाली वगैरह दे देता है, जिसके बाद गुड्डू उसे सीधे मार देता है। इन सब के बाद ये दोनों वापस मिर्ज़ापुर आ जाते हैं, लेकिन इन सब से कालीन भैया इस बार बिल्कुल भी खुश नहीं थे क्योंकि इन दोनों ने इतना बड़ा फैसला उनसे बिना पूछे ही ले लिया था और इस बात पर गुड्डू की और उनकी हल्की सी बहस भी हो जाती है।
हमारे लड़के हमसे बिना पूछे कोई काम नहीं करते।
क्या है ना भैया जी, ठीक लगा डिसीजन लिया।
लेकिन अब कालीन भैया अच्छे से समझ चुके थे कि उनके पाले हुए ये दो सपोले अब सांप बन चुके हैं और अब उनको ही डसने की फिराक में हैं, इसलिए वो मुन्ना को बुला करके इन दोनों को मारने के लिए बोलते हैं और वो खुद जा करके आईपीएस ऑफिसर मौर्या और उसकी टीम को मार देते हैं। बट मौर्या भी मरा नहीं है, ये सीजन टू के ट्रेलर से हमें पता चलता है।
अब मुन्ना पर पहली बार उसके पिताजी इतना विश्वास दिखाए थे तो वो भी फुल पावर में निकल जाता है इन दोनों को मारने। अब ये दोनों शहर में नहीं थे, लाला की बेटी के शादी में गए हुए थे, क्योंकि लाला की बेटी जो थी वो डिम्पी की बेस्ट फ्रेंड थी। तो मुन्ना वहाँ भी पहुँच जाता है अपनी पूरी फौज लेकर के और शादी में ही पूरा हंगामा करता है और गुड्डू की प्रेग्नेंट वाइफ स्वीटी को और बबलू को मार देता है और गुड्डू को भी दो गोली लगती है, बट किसी तरह से वो बच जाता है। डिम्पी और गोलू उसे लेकर के वहाँ से चली जाती हैं और वो लाला के होने वाले दामाद को भी मार देता है।
हम पेट से हैं।
अब सीजन टू में यहीं से कंटिन्यू होगा कि गुड्डू अपना बदला कैसे लेगा, ले भी पाएगा या फिर नहीं ले पाएगा। ये तो हो गई mirzapur की मेन स्टोरी, बट इसके साथ साथ एक और स्टोरी पैरेलल में चल रही थी जिसके बारे में मैंने बिल्कुल भी बात नहीं किया है। अब ये सीजन वन में तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मुझे लगता है सीजन टू में इसका बहुत ही इंपॉर्टेंस होने वाला है। तो वो दूसरा पार्ट है बीना त्रिपाठी का। अब बीना त्रिपाठी कालीन भैया की दूसरी पत्नी है। अब ये कालीन भैया से फिजिकली खुश नहीं रहती हैं और उनके एक नौकर के साथ उनका फिजिकल रिलेशन रहता है, जिसके बारे में कालीन भैया के पिताजी को पता चल जाता है और वो उस नौकर को मरवा देते हैं। एंड देन वो दोनों <clears throat> और इस तरह से सीजन वन ख़त्म हो जाता है। मैं तो सीजन टू के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। आप अपनी एक्साइटमेंट कमेंट सेक्शन में बताओ। मिलते हैं जल्द एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, बीना त्रिपाठी के अंदाज में।
अब आप वीडियो देखिए, पसंद आए तो कर दीजिए लाइक, हो सके तो शेयर भी, और अगर मन करे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। हम तो निभा रहे हैं, आप भी निभा लीजिए।